Hello and welcome to Unnati IAS. शैक्षिक प्रशासन और प्रबंधन की सीरीज़ में हम Mock test देख रहे थे। पिछले दो लेक्चर, दो Mock test में हमने General studies के सिलेबस को कवर करने की कोशिश की थी। तो जहाँ जहाँ से मुझे लगता था इंपॉर्टेंट, मैंने सारे एरिया को एरिया को कवर करने की कोशिश की थी दो लेक्चर्स में। आज ये तीसरा लेक्चर है, अब इसके बाद एक लेक्चर और आएगा और दोनों ही आज का ये ये थर्ड लेक्चर और फोर्थ लेक्चर, यानी कि थर्ड Mock test और फोर्थ Mock test दोनों ही पार्ट टू से रिलेटेड होंगे सिलेबस के, शैक्षिक प्रशासन और प्रबंधन से रिलेटेड रहेंगे। तो इसमें भी हमने थोड़े बहुत क्वेश्चन को कवर करने की, एरियाज को कवर करने की कोशिश की है। ये पहला चैप्टर, पहला Mock test ये आज का हमारा सिर्फ उच्च शिक्षा में के नियामक निकाय इत्यादि से संबंधित है। तो लेकिन इसको मैंने Bilingual नहीं बनाया, सिर्फ हिंदी में ही बनाया, क्योंकि बहुत से बच्चों की अलग अलग डिमांड थी, सारी डिमांड तो फुलफिल नहीं की जा सकती, तो फिर तो लेक्चर ही नहीं बना पाऊंगा मैं अगर सब डिमांड, सबकी डिमांड फुलफिल करूंगा। तो अब शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। भारत में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में मुख्यतः कितने प्रकार की संस्थाएं कार्यरत हैं? ऑप्शन है five, option B three, option C four, option D six. तो आपको बताना है कि कितने प्रकार की संस्थाएं कार्यरत हैं। मुख्यतः तीन प्रकार की, ऑप्शन बी थ्री इसका राइट आंसर है। भारत में उच्च शिक्षा के क्षेत्र में मुख्यतः तीन प्रकार की संस्थाएं या एजेंसियां कार्य करती हैं। पहली है नीति बनाने वाली संस्थाएं या एजेंसियां, दूसरी है विनियमन आधारित संस्थाएं या एजेंसियां, और तीसरी मान्यता प्रदान करने वाली संस्थाएं और एजेंसियां। ये हमारे सबसे फर्स्ट टॉपिक में ही हमने कवर किया था, फर्स्ट लेक्चर में ही इसको कवर किया था। और हाँ, यहाँ मैंने एक्सप्लेनेशन भी थोड़ा थोड़ा डाल दिया है, हर क्वेश्चन के बाद उसके आंसर के साथ एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड किया गया है, जबकि सही अर्थ में तो मुझे इसका एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड नहीं करना चाहिए था, ताकि आप लोग खुद से रिसर्च करें। जब खुद से रिसर्च करते हैं तो उसके आस इर्द गिर्द के टॉपिक भी नज़र डाली डाल लेता है इंसान, तो वो भी कवर हो जाते हैं, तो इसलिए वो ज़्यादा बेहतर तरीका होता है। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि बहुत से बच्चे इस लेक्चर के बाद ये कहेंगे कि आपने एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, तो इसलिए मैंने एक्सप्लेनेशन भी साथ में डाल दिया है। वरना सही तरीका यही है कि सिर्फ आंसर ही देना चाहिए था, ताकि आप लोग आंसर की रिसर्च खुद करें। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शिक्षा के क्षेत्र में नीति बनाने वाली संस्था नहीं है? पहला है उच्च शिक्षा विभाग, ऑप्शन बी राज्य उच्च शिक्षा विभाग यानी कि स्टेट हायर एजुकेशन काउंसिल, तीसरा है विश्व भारतीय विश्वविद्यालय संगठन, और ऑप्शन डी है भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद उच्च शिक्षा के क्षेत्र में नीति बनाने वाली संस्था नहीं, बल्कि एक नियामक निकाय है, यानी कोई रेगुलेशन बॉडी है। क्वेश्चन थर्ड, हमारा तीसरा क्वेश्चन है, केंद्रीय सलाहकार बोर्ड के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट वन, यह नीति निर्माण सहित शिक्षा के क्षेत्र में संघ और राज्यों के बीच समन्वय और सहयोग के लिए स्थापित किया गया था। स्टेटमेंट टू, इस संस्था को 1935 में पुनर्जीवित किया गया। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ऑप्शन सी दोनों। ये नीति निर्माण सहित शिक्षा के क्षेत्र में संघ और राज्यों के बीच समन्वय और सहयोग के लिए स्थापित किया गया था। यह 1920 में स्थापित किया गया था और 1923 में इसे भंग कर दिया गया, लेकिन 1935 में इसे फिर से पुनर्जीवित किया गया और तब से अब तक यह अस्तित्व में है। बहुत से कैंडिडेट्स के स्टूडेंट्स के कमेंट आए थे कि थोड़ा तेज़ लेक्चर कवर करें, तो मैंने पिछले लेक्चर में ही बताया था कि मैं नॉर्मली स्पीड रखूंगा। अगर आपको जल्दी कवर करना है तो आप वीडियो की सेटिंग में जाके स्पीड को डबल कर सकते हैं या और अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय विश्वविद्यालय संगठन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसका गठन सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत किया गया था। स्टेटमेंट टू 1960 में इसका नाम बदलकर भारतीय विश्वविद्यालय संगठन कर दिया गया। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी केवल दो। तो इसमें हमसे ये पूछा था कि कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि ऑप्शन बी के इसका सेकंड संगठन, सेकंड स्टेटमेंट सही नहीं है। पहले इसका नाम अंतर विश्वविद्यालय बोर्ड था और सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत सोसाइटी के रूप में इसके पंजीकरण के साथ 29 सितंबर 1967 को इसे कानूनी दर्जा प्राप्त हुआ। 1973 में इसका नाम बदलकर एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज भारतीय विश्वविद्यालय संगठन कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, उच्च शिक्षा में नियामक निकाय तथा उच्च शिक्षा में सांविधिक पेशेवर परिषदें प्रोफेशनल काउंसिल्स निम्न में से किस प्रकार की संस्थाओं से संबंधित हैं? ये नियामक निकाय रेगुलेटिव बॉडीज और पेशेवर प्रोफेशनल काउंसिल्स इनमें से, इन ऑप्शंस में से किसके अंतर्गत आती हैं? पहली नीति बनाने वाली संस्थाओं से संबंधित है ये, दूसरी विनियामक संस्थाएं यानी कि रेगुलेशन इंस्टीट्यूशन से संबंधित है, मान्यता प्रदान करने वाली संस्थाएं एक्रीडिटेशन प्रोवाइड करने वाली इंस्टीट्यूशन से संबंधित है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी विनियामक संस्थाएं रेगुलेटिव बॉडीज। उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत सर्वोच्च स्तर की निकाय या विनियामक निकाय अनुसंधान परिषद है जो भारत में उच्च शिक्षा के लिए जिम्मेदार हैं। इन निकायों को मोटे तौर पर नियामक निकायों और सांविधिक पेशेवर परिषदों में विभाजित किया जा सकता है। उच्च शिक्षा में मुख्यतः दो प्रकार की परिषदें हैं, पहला उच्च शिक्षा में नियामक निकाय और दूसरी उच्च शिक्षा में सांविधिक पेशेवर परिषदें। जैसे कि आपने देखा बाकी के तीन ऑप्शन पढ़ने का सही तरीका यह होता है क्वेश्चन Mock Test का कि आप ना सिर्फ Mock Test को सॉल्व करें बल्कि साथ ही आंसर के अलावा जो बाकी के तीन ऑप्शन हैं आपको उन्हें भी एक नज़र देखना है, वरना फिर आप भी उन्हीं की कैटेगरी में आ जाएंगे जो पेन लगाकर एग्जाम देने चले जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, दूसरा है वास्तुकला परिषद architectural council, council of architecture, तीसरा भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, चौथा है दूरस्थ शिक्षा परिषद डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल, पांचवा है बार काउंसिल ऑफ इंडिया, छठा है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से उच्च शिक्षा में नियामक निकाय हैं? पहला है वन, वन टू थ्री सिक्स, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा और छठा, ये चारों नियामक निकाय हैं, या फिर एक दो चार पांच या दो तीन चार पांच या उपरोक्त सभी।
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1236, यानी कि 1236। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ये नियामक निकाय है, वास्तुकला परिषद, भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ये चारों ही नियामक निकाय हैं। ये नियामक निकायों की सूची दी गई है। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, वास्तुकला परिषद, भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, भारतीय दर्शन अनुसंधान परिषद फिलोसफिकल रिसर्च और भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद, और छठा है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, जबकि दूरस्थ शिक्षा परिषद तथा बार काउंसिल ऑफ इंडिया सांविधिक पेशेवर परिषदें हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के संबंध में सही कथन चुनिए। ये एक संवैधानिक निकाय है। तकनीकी शिक्षा AICTE के बारे में पूछा जा रहा है आपसे। ये एक संवैधानिक निकाय संवैधानिक निकाय है। इसका गठन 1923 में किया गया था। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कोई नहीं, यानी कि अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ये एक राष्ट्रीय स्तर की सर्वोच्च सलाहकार संस्था है जिसे नवंबर 1945 में स्थापित किया गया था। AICTE एक वैधानिक निकाय है जो देश में समन्वित विकास और तकनीकी शिक्षा प्रणाली के समुचित नियोजन से संबंधित है। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को AICTE अधिनियम उन्नीस सौ सतासी की धारा 23 के साथ धारा 13 क्लॉज 2 और 13 क्लॉज 4 के तहत प्रदत्त शक्तियां प्राप्त हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, वास्तुकला परिषद वास्तुकला परिषद का गठन निम्न में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? वास्तुकार अधिनियम 1970, वास्तुकार अधिनियम 1971, वास्तुकार अधिनियम 1972 और वास्तुकार अधिनियम 1973। इसका सही आंसर है वास्तुकार अधिनियम 1972। संसद द्वारा अधिनियमित वास्तुकार अधिनियम 1972 के तहत भारत सरकार द्वारा वास्तुकला परिषद का गठन किया गया है, जो 1 सितंबर 1972 को लागू हुआ था। बाकी इसकी डिटेल है ये ये वास्तुकार अधिनियम वास्तुकला परिषद के पंजीकरण के अलावा विशेषज्ञों की समितियों के माध्यम से तथा निरीक्षण के माध्यम से अधिनियम के तहत समय समय पर मान्यता प्राप्त योग्यता के मानकों के रखरखाव की देखरेख करता है, यानी कि स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए निरीक्षण करता है। निरीक्षणों के आधार पर संस्थानों द्वारा बनाए गए मानकों की अपर्याप्तता के संबंध में उपयुक्त सरकारों का प्रतिनिधित्व कर सकता है। अगला कोई अगला है हमारा भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के संबंध में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन है इसमें, इसका गठन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अधिनियम के तहत किया गया था। स्टेटमेंट टू, इस संस्थान को 1972 में स्थापित किया गया था। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं।
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केवल दो। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद एक स्वायत्त संगठन है जिसे सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के तहत 1972 में स्थापित किया गया था। मैं तेज तेज कवर कर रहा हूं, अगर आप किसी को परेशानी हो रही हो तो उसको वीडियो में सेटिंग में स्पीड हल्की करने का भी ऑप्शन आता है, तो आप उसको कम स्पीड पर भी करके देख सकते हैं, नॉर्मल से नीचे भी करके देख सक-, देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के दो क्षेत्रीय केंद्र हैं, केंद्रों में से निम्न में से दो क्षेत्रीय केंद्र निम्न में से किन स्थानों पर अवस्थित हैं? मुंबई और कोलकाता। इसमें पूछा गया भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, इनके दो क्षेत्रीय केंद्र हैं, तो आपको ये बताना है कि वो दो क्षेत्रीय केंद्र निम्न में से किन स्थानों पर अवस्थित हैं? मुंबई तथा कोलकाता, जयपुर तथा लखनऊ, या ऑप्शन सी भुवनेश्वर तथा पटना, ऑप्शन डी गुवाहाटी या तथा बेंगलुरु। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी गुवाहाटी तथा बेंगलुरु। इसमें दक्षिण क्षेत्रीय केंद्र बेंगलुरु है और उत्तर पूर्वी क्षेत्रीय केंद्र गुवाहाटी है। बाकी आप डिटेल खुद ही पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय दर्शन अनुसंधान परिषद के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन है इसका गठन सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत किया गया था। ऑप्शन बी इसका गठन 1977 में किया गया था। ऑप्शन सी यह परिषद संस्कृति मंत्रालय के तत्वाधान में काम करती है। ऑप्शन डी इस परिषद ने डीपी चट्टोपाध्याय की अध्यक्षता में कार्य करना प्रारंभ किया था। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी ये परिषद संस्कृति मंत्रालय के तत्वाधान में काम करता है। जबकि हमने इसमें यह पूछा था कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो यही कथन इसमें ऑप्शन सी ही सही नहीं है, तो यही हमारा आंसर होगा। तो ये किस मंत्रालय के अधीन आता है? ये शिक्षा मंत्रालय के अधीन काम करता है। इसका दर्शन अनुसंधान परिषद का गठन सोसाइटी अधिनियम 1860 के तहत मार्च 1977 में एक सोसाइटी के रूप में पंजीकृत किया गया था। लेकिन वास्तव में जुलाई 1981 में प्रोफेसर डीपी चट्टोपाध्याय की अध्यक्षता में इस, इस परिषद ने कार्य करना प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न समितियों पर विचार कीजिए। कहाँ गया? निम्न समितियों पर विचार कीजिए। प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी, योजना और प्रशासन समिति, रिसर्च कमेटी यानी अनुसंधान समिति और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स कमेटी अनुसंधान संस्थान समिति। उपरोक्त समितियां निम्न में से किस परिषद के अंतर्गत कार्य करती हैं? ऑप्शन है भारतीय दर्शन अनुसंधान परिषद, ऑप्शन बी भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद, ऑप्शन सी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, या ऑप्शन डी अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद। तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन बी भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद। भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद की महत्वपूर्ण समितियां, तीन समितियां हैं इसमें, प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी, योजना और प्रशासन समिति, रिसर्च कमेटी अनुसंधान समिति और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स कमेटी अनुसंधान संस्थान समिति।
निम्न में से किसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा के मैग्ना कार्टा के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए चार्ल्स का Wood dispatch, option B Sargent report, option C Radhakrishnan आयोग, ऑप्शन डी कोठारी आयोग। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स का वुड डिस्पैच। अठारह सौ चौवन के सर चार्ल्स वुड डिस्पैच, जिसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा के मैग्ना कार्टा के नाम से जाना जाता है, इसने प्राथमिक विद्यालय से विश्वविद्यालय तक की शिक्षा की उचित रूप से मुखर योजना बनाने की सिफारिश की है। इसने स्वदेशी शिक्षा को प्रोत्साहित करने और शिक्षा की सुसंगत नीति के निर्माण की योजना बनाई। इसके बाद अठारह सौ सत्तावन में कोलकाता यानी कि बॉम्बे, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना, अठारह सौ सत्तासी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। हाँ, एक चीज़ और मुझे बताना थी कि आप में से जो लोग General studies की वैसे सभी तैयारी कर रहे होंगे और बहुत से लोगों के पास हिस्ट्री का स्पेक्ट्रम होगा। स्पेक्ट्रम के लास्ट में आपको ये सारी संस्थाएं जो एजुकेशन के फील्ड में डेवलपमेंट हुए हैं अंग्रेजों ब्रिटिश एरा से लेकर आज़ादी तक, वो सारे आपको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में स्पेक्ट्रम के लास्ट में मिल जाएंगे। तो आप वो बहुत ज़रूरी है उसको पढ़कर जाना, आप उसको हर हालत में देख कर जाएं एक बार, और हो सके तो उसके जो ईयर हैं, कौन सी कमेटी किस ईयर में आई थी, जैसे कोठारी कमीशन या उससे पहले के जो कमीशन है वुड डिस्पैच और आपका मैकाले समिति, इन सब के बारे में आप डिटेल चर्चा कीजिए और ख़ास तौर से इसकी ईयर वाइज इसको याद रखने की कोशिश करना। निम्न में से कौन सी समिति ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से संबंधित है? कौन सी समिति विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से संबंधित है? ए कोठारी आयोग, ऑप्शन बी मैकाले समिति, option C Wood dispatch, option C Sargent report. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सार्जेंट रिपोर्ट। भारत में शिक्षा की राष्ट्रीय प्रणाली तैयार करने का पहला प्रयास 1944 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के शैक्षिक विकास पर शिक्षा के केंद्रीय सलाहकार बोर्ड के रिपोर्ट के साथ आया, जिसे सार्जेंट रिपोर्ट कहा जाता है। इसने विश्वविद्यालय अनुदान समिति के गठन की सिफारिश की, जो 1945 में अलीगढ़, बनारस और दिल्ली के तीन केंद्रीय विश्वविद्यालयों के काम की देखरेख के लिए बनाई गई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में समिति को सभी मौजूदा विश्वविद्यालय के देखरेख की जिम्मेदारी सौंप दी गई। अगला हमारा, निम्न में से किस स्थान पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का क्षेत्रीय कार्यालय अवस्थित नहीं है? पहला है Guwahati, option B Lucknow, option C Pune, option D Hyderabad. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लखनऊ। पूरे देश में प्रभावी कवरेज सुनिश्चित करने के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने पुणे, हैदराबाद, कोलकाता, भोपाल, गुवाहाटी और बेंगलोर में छह क्षेत्रीय केंद्र स्थापित करके अपने कार्यों का विकेंद्रीकरण किया है। यूजीसी का प्रधान कार्यालय नई दिल्ली में बहादुर शाह जफर मार्ग पर है, जिसमें पैंतीस फिरोज शाह रोड दिल्ली विश्वविद्यालय का दक्षिण परिसर में दो अतिरिक्त कार्यालय संचालित हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा को भारतीय संविधान की निम्न में से किस सूची के अंतर्गत शामिल किया गया है? ऑप्शन ए केंद्रीय सूची, ऑप्शन बी राज्य सूची, ऑप्शन सी समवर्ती सूची, या शिक्षा ऑप्शन डी शिक्षा के क्षेत्र में संस्थान स्वयं अपने नियम बनाते हैं।
तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन सी समवर्ती सूची। 1950 में भारत के संविधान को अपनाने के बाद शिक्षा को राज्य सूची के अंतर्गत रखा गया था। 1976 में एक संवैधानिक परिवर्तन के बाद इसे समवर्ती सूची में रखा गया तथा यह राज्यों और केंद्र सरकार की संयुक्त जिम्मेदारी बन गई। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा कथन डीम्ड विश्वविद्यालयों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ऑप्शन ए, ऐसा कोई संस्थान जो शिक्षा के विशेष अध्ययन क्षेत्र में बहुत ऊंचे मानदंड या मानकों पर काम कर रहा हो उसे डीम्ड विश्वविद्यालय कहा जाता है, या कोई ऐसा संस्थान जो शिक्षा के विशेष अध्ययन क्षेत्र में बहुत नीचे मानदंड पर या मानकों पर काम कर रहा हो उसे डीम्ड विश्वविद्यालय कहा जाता है। ऑप्शन सी, जो संस्थान सबसे अधिक पाठ्यक्रम उपलब्ध कराते हैं उन्हें डीम्ड विश्वविद्यालय कहा जाता है, या ऑप्शन डी, ऐसे संस्थान जिनकी शाखाएं विदेशों में भी विस्तृत हैं उन्हें डीम्ड विश्वविद्यालय कहा जाता है। तो आपका इसका आंसर है ऑप्शन ए, कोई संस्थान जो शिक्षा के विशेष अध्ययन क्षेत्र में बहुत ऊंचे मानदंड या मानकों पर काम कर रहा हो। यहाँ डीम्ड विश्वविद्यालय के बारे में डिटेल में बताया गया है कि इसमें शिक्षा मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार उच्च शिक्षा से संबद्ध कोई भी संस्थान विश्वविद्यालय के अतिरिक्त किसी विशेष अध्ययन क्षेत्र में जो बहुत ऊंचे मानदंड या मानकों पर काम कर रहा हो, यूजीसी की सलाह पर केंद्र सरकार द्वारा ऐसा संस्थान डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय की तरह माना जाता है या घोषित किया जा सकता है। अगला है हमारा क्वेश्चन, दूरस्थ शिक्षा के क्षेत्र में निम्न में से सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय ने पत्राचार कार्यक्रम आरंभ किया था? पहला है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, option B Jamia Millia Islamia, option C Banaras Hindu विश्वविद्यालय या ऑप्शन डी दिल्ली विश्वविद्यालय। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दिल्ली विश्वविद्यालय। इस प्रकार उन्नीस सौ बासठ ने दिल्ली विश्व उन्नीस सौ बासठ में दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज और कंटिन्यूइंग एजुकेशन का जन्म हुआ। इसके बाद डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ ने सभी संख्याओं के बढ़ते दबाव के साथ साथ विश्वविद्यालय पर बढ़ते वित्तीय दबाव के समाधान के रूप में पत्राचार शिक्षा के महत्व को महसूस किया। अगले दशक यानी उन्नीस सौ सत्तर में, ये आप डिटेल खुद देख लें, ये तो लेक्चर लंबा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न विश्वविद्यालयों को उनके गठन के अनुसार कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। पहला है आप इस पहला यशवंतराव चव्हाण महाराष्ट्र मुक्त विश्वविद्यालय, दूसरा है नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय, तीसरा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। इनको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सेट करना है, यानी कि कालानुक्रम में कि जिसका गठन पहले हुआ है उसे पहले और जिसका गठन बाद में हुआ है उसका बाद में, इसी क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। तो आप बता, इसका सही आंसर देख लेते हैं, ऑप्शन सी थ्री टू वन, यानी कि सबसे पहले इंदिरा गांधी मुक्त राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय का गठन हुआ, उसके बाद दूसरा नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय और सबसे लास्ट में यशवंतराव चव्हाण राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। यहाँ दिया भी गया है कि दूरस्थ शिक्षा प्रणाली में एक नया अध्याय उन्नीस सौ बयासी में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय हैदराबाद की स्थापना के साथ शुरू हुआ, जिसके बाद उन्नीस सौ पिचासी में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। उन्नीस सौ सतासी में दो और मुक्त विश्वविद्यालयों की स्थापना उद्भव हुआ, जिनका नाम है नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय पटना बिहार और वर्धमान महावीर मुक्त विश्वविद्यालय कोटा राजस्थान। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी में यशवंतराव चव्हाण राष्ट्रीय महाराष्ट्र मुक्त विश्वविद्यालय नासिक में महाराष्ट्र की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है हमारा, दूरस्थ शिक्षा परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बयानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ निन्यानवे, ऑप्शन डी दो हज़ार दो। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ बयानवे। मुक्त एवं दूरस्थ शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षा के प्रचार और समन्वय के लिए प्रमुख जिम्मेदारी यूजीसी के बजाय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय IGNOU को संसद द्वारा दी गई, जो उच्च शिक्षा भारत को विनियमित करने के लिए वैधानिक प्राधिकरण है। दूरस्थ शिक्षा को, उच्च शिक्षा में दूरस्थ शिक्षा को। तो अब इसको, इस आदेश को पूरा करने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में IGNOU द्वारा दूरस्थ शिक्षा परिषद उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई, जो IGNOU अधिनियम के तहत वैधानिक तंत्र था तथा फरवरी उन्नीस सौ बयानवे में चालू हो गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, दूरस्थ शिक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया जाता है? पहला है मानव संसाधन विकास मंत्री, ऑप्शन बी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष, ऑप्शन सी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के कुलपति, ऑप्शन डी राज्य मुक्त विश्वविद्यालयों के कुलपति। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालयों के विश्वविद्यालय के कुलपति। यह दूरस्थ शिक्षा परिषद में निम्नलिखित सदस्य होते हैं, यानी कि उग्नि के IGNOU के कुलपति डीईसी के अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। बाकी अन्य सदस्यों में कौन कौन शामिल होते हैं? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के सदस्य, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद और राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालयों के कुलपति, ये सब इसमें अन्य सदस्यों के रूप में शामिल होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से सही कथन चुनिए। दूरस्थ शिक्षा परिषद को दो हज़ार तेरह में विघटित कर दिया गया है। दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो को दो हज़ार तेरह में स्थापित किया गया है। दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के अंतर्गत कार्य करता है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी एक और दो, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसमें हमारा सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ये ये गलत होगा, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी एक और दो। यहां आप इसको आंसर थोड़ा सही कर लें, इसका आंसर होगा ऑप्शन सी एक और दो, वन, एक और दो, क्योंकि इसको विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो में स्थानांतरित कर दिया गया है। दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो IGNOU के अंडर नहीं है, बल्कि ये यूजीसी के अंडर कार्य करता है, यूजीसी के अंडर कार्य करता है। और यहाँ स्टेटमेंट में हमने स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के अंतर्गत कार्य करता है, जो कि गलत स्टेटमेंट है। तो इस तरह हमारे पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है। बाकी आप इसकी डिटेल इसमें पढ़ सकते हैं। माधव मेनन समिति ने यह भी निर्णय लिया था कि अंतरिम उपाय के रूप में IGNOU के डीईसी को यूजीसी में स्थानांतरित किया जा सकता है। तो ये माधव मेनन समिति की सिफारिशों पर ही किया गया है। तो इसमें आपसे क्वेश्चन में यह भी पूछा जा सकता है कि दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो को का विघटन, वो सॉरी दूरस्थ शिक्षा परिषद का विघटन किस समिति की सिफारिश पर किया गया था, या दूरस्थ शिक्षा ब्यूरो का गठन किस समिति की सिफारिश पर किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के संबंध में सही कथन चुनिए। इसका गठन 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को किया गया था। यह शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं।
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, केवल एक। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कृषि अनुसंधान और शिक्षा विभाग कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के तहत एक स्वायत्त संगठन है, ऑटोनॉमस बॉडी। इसे imperial council of agriculture research के रूप में जाना जाता था। इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को सोसाइटीज पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत कृषि पर रॉयल कमीशन की रिपोर्ट के अनुसरण में एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की गई थी। फिर हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का क्षेत्रीय कार्यालय अवस्थित नहीं है? A option A Jaipur, option B Bangalore, option C Bhubaneswar, option D Pune. सही आंसर हमारा ऑप्शन डी पुणे। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद परिषद एनसीटीई के जयपुर, बेंगलोर, भुवनेश्वर और भोपाल में क्रमशः चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं। ये चार समितियां जयपुर, बेंगलोर, भुवनेश्वर और भोपाल क्रमशः देश के उत्तर, दक्षिण, पूर्वी और पश्चिमी क्षेत्रों के क्षेत्रीय क्षेत्र को कवर करती हैं और ये 6 जनवरी 1986 को इन ये समितियां अस्तित्व में आई थी। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है इस लेक्चर का, भारतीय पुनर्वास परिषद के संबंध में सही कथन चुनिए। भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना 1986 में की गई थी। ऑप्शन स्टेटमेंट टू, 22 जून उन्नीस सौ तिरानवे को भारतीय पुनर्वास परिषद को वैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दोनों। भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना 1986 में एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में की गई थी। हालांकि जल्द ही ये पाया गया कि सोसाइटी अन्य संगठनों द्वारा मानकों का उचित मानकीकरण और स्वीकृति स्वीकृत कृति सुनिश्चित नहीं कर सकती। तो उन्नीस सौ बयानवे में संसद ने भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम बनाया और उन्नीस सौ तिरानवे को भारतीय पुनर्वास परिषद वैधानिक निकाय बन गया। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अब अगले लेक्चर में हम आगे के पार्ट्स को कवर करेंगे। तो तब तक के लिए थैंक यू.